हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। ये General Aptitude की series for CSIR NET student, GATE student and CUET students जो कि इन सभी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सीरीज बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें यहाँ पे मैं कुछ कंसेप्ट्स हैं, उनके फार्मूलेज हैं और कहीं ना कहीं जो उस पर बेस्ट क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं वो मैं सॉल्व कराता हूँ। तो सुन, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूँ कि simple interest and compound interest के फार्मूले और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस और कुछ कंसेप्ट्स हैं, वही हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए सो सुन, यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले इंटरेस्ट के बारे में। अल्टीमेटली इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है? कोई भी अगर अमाउंट आप कहीं बैंक में डिपॉजिट कर रहे हो तो यार वहां पे कुछ पर्टिकुलर अमाउंट आपको रिटर्न में मिलता है, जैसे टेन परसेंट रेट पे। जैसे मान लीजिए आपने सौ रुपये जमा करे तो दस परसेंट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो आपको एक साल बाद एक सौ दस रुपये मिलते हैं, राइट। आपको टेन रुपीज बेनिफिट मिलता है। या अगर आप किसी के लिए लोन ले रहे हो, है ना, तो आपको पे करना पड़ता है, है ना। अब इसमें जो इंटरेस्ट होता है वो हमारे पास दो टाइप का होता है, एक होता है Simple Interest, एक होता है compound interest. पर इसको समझने से पहले कुछ टर्मिनोलॉजी इसको समझने की जरूरत है। एक होता है प्रिंसिपल अमाउंट। प्रिंसिपल अमाउंट जिस पे इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है वो प्रिंसिपल अमाउंट होता है, है ना। और अल्टीमेटली जब भी हम इंटरेस्ट को कैलकुलेट करेंगे तो कहीं ना कहीं टाइम के साथ होता है, राइट, कि भैया हाँ एक साल बाद है या दो साल बाद है। पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो कभी-कभी एनुअली होता है, कभी-कभी हाफ ईयरली होता है, कभी-कभी क्वार्टरली होता है। तो उसके हिसाब से हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। इसमें जो अमाउंट होता है वो हमारे पास प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट रेट है। जैसे मान लीजिए सौ रुपए अगर आपने इन्वेस्ट किया और ten percent rate of interest पे एक साल बाद एक सौ दस रुपए हुए, तो जो एक सौ दस रुपए होगा वो तो हमारा अमाउंट होगा, सौ रुपए जो होगा वो हमारा प्रिंसिपल होगा और टेन परसेंट जो होगा वो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, राइट। और टाइम होगा यहाँ पे वन ईयर। अब इसमें यहाँ पे जो मैंने इंटरेस्ट की बात करी है वो दो टाइप का होता है, एक होता है Simple Interest, एक होता है compound interest. अब इसको मैं थोड़ा कैलकुलेट करके बताता हूं। मान लीजिए सौ रुपए अगर आपने यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट लिया, राइट, और आ, आपने यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट रखा टेन परसेंट, और मान लीजिए टाइम की बात करते हैं कि एक साल बाद, मतलब टाइम हमने लिया यहाँ पे वन ईयर, राइट। यहाँ पे मैंने प्रिंसिपल अमाउंट लिया हंड्रेड, रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया टेन परसेंट, है ना, ये परसेंट है यहाँ पे, है ना, ten percent rate of interest, और टाइम हमने लिया पे वन ईयर, क्लियर है। इसमें यहाँ पे हमारे पास जो Simple Interest का जो फार्मूला होता है वो हमारे पास क्या होता है, राइट। अगर बात करें यहाँ पे तो P into R into T upon hundred, है ना, ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका फार्मूला होता है, राइट। तो अगर हम बात करेंगे तो सुनिए आएगा hundred into ten into one upon hundred. तो भैया यहाँ पे हमारे पास जो इंटरेस्ट, इंटरेस्ट आएगा, मतलब लाइक Simple Interest आएगा, वो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, टेन रुपीज आएगा, राइट। तो टोटल एक साल बाद हमारे पास जो अमाउंट होगा वो कितना हो जाएगा भैया, एक सौ दस रुपए हो जाएगा। दस रुपए इंटरेस्ट रेट, सौ रुपए ये, तो एक सौ दस रुपए हो जाएगा। तो सुन, बात करी जाए compound interest का, तो जो compound interest का जो फार्मूला होता है वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, सुन, P into one plus R by hundred minus P होता है और यहाँ ऊपर टाइम हो जाता है, है ना। मतलब ये हमारे पास फार्मूला होता है। तो ये जो वैल्यू होती है, ये जो होती है, ये हमारे पास अमाउंट का फार्मूला होता है कि भाई हाँ एक साल बाद आपको टोटल कितना अमाउंट रिसीव होगा। तो अगर हम अमाउंट की बात करें तो यार यहाँ पे हमारे पास फार्मूला होता है P into one plus R by hundred power T, है ना। सुन यहाँ पे हमारे पास ये जो अमाउंट है ये इसका फार्मूला है ना। तो सुन यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, ये हंड्रेड इंटू वन प्लस ये आएगा ten by hundred power one, और जब इसको सॉल्व करेंगे आप तो सुनिए आएगा hundred into one one zero upon hundred आएगा। तो सुन कैंसिल करेंगे तो यहां से हमारे पास एक सौ दस आएगा। तो ये अमाउंट आया, पर हमें तो चाहिए compound interest. तो compound interest में क्या होगा, सुन वन वन जीरो माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा hundred, that is equal to ten rupees. तो आपने एक चीज देखी यहाँ पे कि एक साल बाद Simple Interest और compound interest सेम ही होता है, अमाउंट सेम ही होता है, मतलब जो आपको अमाउंट पे जो इंटरेस्ट मिलने वाला है वो सेम ही मिलने वाला है। क्लियर है? मेन जो गेम होता है वो यहाँ पे दो साल के अंदर होता है, राइट। कि दो साल के अंदर हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़े तो अब हमारे पास Simple Interest की बात करी जाए। नेक्स्ट अगर मैं इसकी बात करूं कि मान लीजिए हमारे पास यहाँ पे टाइम को टू साल टू ईयर कर दिया जाए, टाइम को हमारे पास यहाँ पे क्या कर दिया जाए, टू ईयर कर दी जाए, तो जो नेक्स्ट इंटरेस्ट लगने वाला है वो हंड्रेड पे ही लगेगा वापस, है ना। मतलब इस पे नहीं लगेगा, इस पे लगेगा पैसा, है ना। तो अगर इस पे वापस दस रुपए जोड़ देंगे तो दो साल बाद जो अमाउंट होगा हमारे पास वो एक सौ बीस रुपए हो जाएगा, राइट। पर स्टूडेंट यहाँ पे जो compound interest की बात करी जाती है तो वो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगता है, क्योंकि जैसे ही आपने सौ रुपए लिए एक साल बाद वो एक सौ दस रुपए हो गए, तो अब जो इंटरेस्ट लगेगा वो इस एक सौ दस रुपए पे लगेगा। तो एक सौ दस का जो टेन परसेंट होता है वो कितना होता है, इलेवन होता है। तो जैसे हम बात करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, एक सौ दस प्लस इलेवन रुपीज, मतलब एक सौ इक्कीस रुपए हो जाएगा। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? ये ध्यान देने की जरूरत है। मैं आपको सामने एक छोटा सा इसको वापस हटाता हूं, मैं आपको सिंपल बात समझाने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए ये हमारे पास Simple Interest है, ये हमारे पास compound interest है। अगर आपने सौ रुपए लिए टेन परसेंट रेट पे, है ना, मान लीजिए हमारे पास अमाउंट है और ये हमारे पास यहाँ पे अमाउंट है, राइट, और ये हमारे पास दे रखा है ten percent rate of interest पे। तो एक साल बाद यहाँ पे जैसे ही एक साल होगा तो सुनिए सौ रुपए पे टेन परसेंट लगेगा, तो एक साल बाद ये हो जाएगा एक सौ दस रुपए। और यहां पे भी हमारे पास एक साल बाद एक सौ दस रुपए ही होगा, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आफ्टर वन ईयर ये सिचुएशन बनेगी। अब बात करते हैं दूसरे साल के अंदर। अब दूसरे साल के अंदर जब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो इस हंड्रेड पे करेंगे, तो हंड्रेड पे फिर टेन परसेंट लगेगा, तो ये कितना हो जाएगा दस रुपए। तो इस एक सौ दस में दस रुपए जोड़ दो तो एक सौ बीस रुपए हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? पर जब हम compound interest की बात करते हैं तो जो दस परसेंट जोड़ा जाएगा वो एक सौ दस पे जोड़ा जाएगा, मतलब इंटरेस्ट का इंटरेस्ट। तो यहां पे हमारे पास एक सौ दस का जो टेन परसेंट लेंगे तो ग्यारह रुपए हो जाएगा, तो एक सौ दस प्लस ग्यारह मतलब एक सौ इक्कीस हो जाएगा। ये ध्यान देने की जरूरत है। अगर हम बात करें थर्ड ईयर के बारे में बात करें तो थर्ड ईयर में अगर मैं बात करूं इंटरेस्ट रेट के बारे में, Simple Interest रेट है, तो सुनिए यहाँ पे हंड्रेड का टेन परसेंट लेंगे तो दस रुपए इसमें जोड़ देंगे तो एक सौ बीस प्लस दस हो जाएगा, मतलब ये हमारे पास होगा एक सौ तीस रुपए। पर भैया जब हम इसकी बात करेंगे तो यहां पे इसका टेन परसेंट लेंगे, क्लियर है, तो एक सौ इक्कीस का जो टेन परसेंट होगा ट्वेल्व पॉइंट वन होगा, तो ये आएगा हमारे पास एक सौ इक्कीस प्लस ट्वेल्व पॉइंट वन। अरे भैया एक सौ इक्कीस का दस परसेंट क्या होता है, बारह पॉइंट एक, तो इसको लेंगे हम तो यार यहां से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास क्या आएगी, सुन वन 33.1 हो जाएगा। अगर आपसे कभी कभी क्वेश्चन ये पूछ ले कि हंड्रेड रुपीज अगर हमने इन्वेस्ट किए हैं तो एक साल बाद compound interest और simple interest में क्या डिफरेंस होगा, तो भैया कोई डिफरेंस नहीं होगा। अगर आपसे बोले कि दो साल बाद क्या डिफरेंस होगा, तो दो साल बाद यहाँ पे एक रुपए का डिफरेंस आएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे 120 होगा, यहाँ पे 121 होगा, तो एक रुपया compound interest ज्यादा होगा। अगर आपसे बोला जाए कि तीन साल बाद कितना होगा, तो तीन साल बाद यहाँ पे तीन रुपए दस पैसा यहाँ पे क्या होगा, एक्स्ट्रा मिलेगा compound interest में। तो ये आपको समझने की जरूरत है। This is the main theory of simple interest and compound interest. और इसके फार्मूले जो मैंने आपको बताया वो कोई है, फार्मूले में कोई यहाँ पे फर्क नहीं। बस एक थोड़ी सी चीज यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है कि कभी-कभी अगर हमारे पास ये बोल दिया जाए कि जो कंपाउंड, खास करके compound interest में बात करी जाती है इस वाले केस में, कि हमारे पास जो compound interest है उसको हाफ ईयरली कैलकुलेट किया जा रहा है, तो हाफ ईयरली कैलकुलेट किया जा रहा है तो यहाँ पे हमारे पास जो आर होगा वो आर बाई टू लिख देना और टाइम जो होगा है ना उसको टू एन कर देना है। अगर हमारे पास ये बोला जाए कि जो compound interest है उसको क्वार्टरली कैलकुलेट किया जा रहा है तो सुन यहाँ पे आर बाई फोर कर देना है और टाइम यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया, फोर एन हो जाएगा। क्लियर है? तो यार ये आपको समझने की आवश्यकता है। क्लियर है? मैं कुछ क्वेश्चंस लेता हूं और क्वेश्चन के थ्रू यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे हमारे पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि thousand rupees is invested at twelve percent interest and interest is compounded half yearly. तो भैया यहाँ पे समझने की कोशिश करिए कि हमारे पास जो अमाउंट है, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट है, वो दे रखा है one thousand rupees, rate of interest जो दे रखा है वो ट्वेल्व परसेंट दे रखा है, एंड सुनिए यहाँ पे जो हमारे पास कैलकुलेट करना है वो हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है, आ, मतलब इंटरेस्ट रेट को। तो then what will be the total amount at the end of one year. तो यार टोटल अमाउंट कितना मिलेगा? तो सुन, चूंकि compound interest का जो फार्मूला होता है हमारे पास यहाँ पे, पहली बात तो हमें अमाउंट निकालना है, यहाँ पे टोटल अमाउंट बोल रहा है, compound interest नहीं बोल रहा है ना। तो सुन यहाँ पे हमारे पास फार्मूला होगा P into one plus R by hundred upon यहाँ पे टाइम आता है, पर सुन यहाँ पे हाफ ईयरली बोला जा रहा है तो ये हमारे पास क्या आएगा, आर बाई टू हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा भैया, ये टू एन हो जाएगा। क्लियर है? अब यहाँ पे वन ईयर बोला जा रहा है तो एन की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है, एन की वैल्यू वन होगी, है ना, क्योंकि आफ्टर वन ईयर, राइट। अब इसको वैल्यू निकालेंगे तो आर इज इक्वल टू यहाँ पे पी, पी हमारे पास क्या है भैया वन थाउजेंड है, है ना, वन प्लस आर हमारे पास यहाँ पे ट्वेल्व है तो ट्वेल्व का आधा मतलब सिक्स हो जाएगा, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और यहाँ पे हमारे पास जो एन है उसको वन रखेंगे तो ये टू हो जाएगा, है ना। ये ध्यान दें, अरे मेरे भाई वैसे भी सिंपल सी बात है कि अगर यहाँ पे हाफ ईयरली कैलकुलेट किया जा रहा तो साल भर का रेट ऑफ इंटरेस्ट बारह परसेंट है तो आधे साल का छह परसेंट हो जाएगा, और आधा साल और आधा साल तो दो यहाँ पे मतलब टाइम जो हो जाएगा वो टाइम पीरियड जो हो जाएगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे टू कर देते हैं। बस सीधी बात, अगर सिंपल सी बात हम समझने की कोशिश करें तो ये होता है, राइट। अब इसको इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा one thousand into one zero six into one zero six divided by यहाँ पे हंड्रेड इंटू हंड्रेड हो जाएगा। भैया आप जब कैलकुलेट करेंगे तो ये से कैंसिल, वन जीरो सिक्स का वन जीरो सिक्स के साथ होल स्क्वायर करेंगे तो मैंने आपको बोला इसको ऐसे कर सकते हैं हंड्रेड प्लस सिक्स का होल स्क्वायर। तो सुन वन जीरो सिक्स का होल स्क्वायर निकालना तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हंड्रेड का स्क्वायर ये आएगा, सुन यहाँ पे टू ए बी आएगा दैट इज बारह सौ, है ना, छः इंटू दो इंटू हंड्रेड और इसका स्क्वायर थर्टी सिक्स, तो यार यहाँ से इसकी जो वैल्यू आएगी one one two थ्री सिक्स आएगा। तो सुन इसकी जो वैल्यू आएगी हमारे पास आएगी one one two three six divided by ten, तो सुनिए आएगा eleven two six, eleven two three point six is the answer. तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास बी ऑप्शन क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चंस को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the rate of simple interest in two banks A and B are in the ratio of five to four, है ना। तो सुनिए यहाँ पे सिंपल, अ, जो इंटरेस्ट है उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास दे रखा है फाइव टू फोर। तो मान लीजिए ए बैंक का हमारे पास और बी बैंक का हमारे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट आर है, तो सुनिए यहाँ पे ये हमारे पास फाइव आर हो जाएगा और ये हमारे पास फोर आर हो जाएगा। तो रेशियो क्या हो जाएगा, फाइव टू फोर हो जाएगा। Next, and wants to deposit his total saving in the two banks in such a way that he receive the equal half yearly interest from the both, है ना। तो यार इन दोनों को यहाँ पे जो, अ, रिसीव हो रहा है इंटरेस्ट वो क्या हो रहा है, इक्वल हो रहा है। क्लियर है। तो यार यहाँ पे आपको ये ध्यान देने की जरूरत है कि जो हमारे पास Simple Interest दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास बात करी जा रही है Simple Interest की, तो दोनों में हमारे पास जो Simple Interest हो रहा है वो सेम रिसीव हो रहा है। तो यार आपको समझने की जरूरत है। और यहाँ पे जो, अ, कैलकुलेशन करना है टाइम का वो हाफ ईयरली है। तो चूंकि जब हमारे पास यहाँ पे compound interest होता है तो वहां पे फार्मूले में चेंज होता है, पर अगर हमारे पास Simple Interest की बात करी जाए तो हाफ ईयरली, तो टी को हम यहाँ पे क्या कर देंगे, टी बाय टू कर देंगे। तो टाइम जो हो जाएगा वो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया, टी बाय टू हो जाएगा दोनों वाले केस में। ठीक है, he should deposit the saving in the bank A and B in the ratio. तो उसको यहाँ पे जो उसकी सेविंग है उसको किस रेशियो में यहाँ पे डिपॉजिट करना चाहिए। He should deposit the saving in the bank A and B in the ratio. तो इसमें मान लीजिए यहाँ पे ये एक्स डिपॉजिट करता है और ये यहाँ पे क्या करता है, वाई डिपॉजिट करता है। तो नॉर्मली अगर हम बात करें यहाँ पे तो हमारे पास जो Simple Interest का फार्मूला होता है वो क्या होता है, तो Simple Interest का जो फार्मूला होता है यार वो होता है हमारे पास simple interest is equal to P into R into T upon hundred होता है भैया, समझ रहे हो। अब दोनों का Simple Interest सेम है, मतलब ये दोनों सेम है। तो अगर मैं एक ही बात करता हूं तो यार ए पे हमारे पास मान लीजिए ये पी कितना एक्स दे रखा है, आर कितना दे रखा है भैया फाइव आर दे रखा है, टाइम हमारे पास यहाँ पे टी बाई टू दे रखा है अपॉन हंड्रेड। ये हमारे पास ए का Simple Interest है, है ना। अब बात करते हैं सुन बी का Simple Interest, दोनों का Simple Interest सेम ही आ रहा है। तो यार यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, वाई इंटू ये आएगा four R into T by two upon hundred, और भैया दोनों को क्या कर दो, बराबर कर दो, है ना। भाई ये भी Simple Interest की वैल्यू, ये भी, और दोनों का Simple Interest सेम है, तो यार हंड्रेड से हंड्रेड हमारे पास क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। देन अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो हमारे पास और कौन कौन सी चीजें कैंसिल होने वाली है, तो भैया टी बाई टू से टी बाई टू कैंसिल हो जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा इसमें five x is equal to four Y. तो आपको यहाँ पे इसका रेशियो पूछ रहा है, तो यार ये होगा हमारे पास फोर बाई फाइव। तो इसमें का जो डिपॉजिट अमाउंट का रेशियो होगा वो क्या होगा, फोर इज टू फाइव होगा। तो सुन बी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया, करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन देखिए सुन यहाँ पे क्या बोल रहा है, a sum of money lent at compound interest amounts at twelve five four in two year and fourteen zero five in three year, find the rate of interest. तो सुन यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि एक अमाउंट है जिसको इन्वेस्ट किया गया है और दो साल बाद उसकी ये वैल्यू होती है, तीन साल बाद उसकी ये वैल्यू होती है, तो भैया रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे क्या होगा। तो सुन ये समझने की जरूरत है कि हमारे पास जो फार्मूला होता है अमाउंट का वो होता है P into one plus R by hundred या पावर टी। तो सुन ये जो वैल्यू आती है हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, अमाउंट आता है। अब सुन यहाँ पे बात करते हैं दोनों के लिए, तो हमारे पास ये पी हमें पता नहीं है क्योंकि अमाउंट यहाँ पे सेम ही है, सेम अमाउंट को दो साल के लिए और तीन साल के लिए इन्वेस्ट किया जा रहा है, तो पी को तो पी ले लीजिए एंड वन प्लस सुन यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट इसको आर ले लीजिए बाय हंड्रेड, और फॉर टू ईयर इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है twelve five four, and for three year यही सेम प्रिंसिपल पे रेट ऑफ इंटरेस्ट भी हमारे पास सेम है और थ्री ईयर पे इसकी जो वैल्यू होती है वो हमारे पास फोर्टीन जीरो फाइव होती है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि भैया यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, तो सुन हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे यहाँ पे, है ना। तो डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, सुन P one plus R by hundred power three upon P one plus R by hundred power two. मैं इन दोनों को डिवाइड कर रहा हूँ तो ये आएगा fourteen zero five upon twelve five four आ जाएगा। नाउ अगर आप देखेंगे तो यार ये पूरी की टर्म इससे कैंसिल हो जाएगी हमारे पास, है ना, यहाँ पे पी से बी भी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास बचेगा one plus R by hundred is equal to यहाँ पे ये आएगा fourteen zero five and upon twelve five four आएगा। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, R upon hundred is equal to यहाँ पे आएगा fourteen zero five upon twelve five four minus one होगा। तो सुन R by hundred is equal to ये आएगा one five one upon twelve five four आएगा। तो सुन आर इज इक्वल टू ये आएगा one five one upon twelve five four into hundred आएगा। तो भैया यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो ट्वेल्व पॉइंट वन आएगी समथिंग। सो ट्वेल्व परसेंट हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे कर सकते हैं। ऐसे और भी क्वेश्चन अगर आप करना चाह रहे हैं तो सुन मेरी जनरल एप्टीट्यूड की बुक से आप कर सकते हैं। अगर आप IIT JAM या CSIR NET की तैयारी करना चाह रहे हैं तो ये बुक्स भी मैथ्स के लिए अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है हमसे कि Mister Milind invested amount of thirteen thousand nine hundred divided into two different scheme A and B. मतलब तेरह हजार नौ सौ को वो दो अलग अलग स्कीम में डिवाइड करके इन्वेस्ट करता है, ठीक है, at the simple rate of interest of fourteen percent and eleven percent respectively. If the total amount of simple interest earned in a two year will be three thousand five hundred eight, then what was the amount invested in the scheme B? तो आपसे पूछा रहा है कि बी स्कीम में वो कितना अमाउंट यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा। तो मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास टोटल जो अमाउंट था उसके पास वो थर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड था, तो ये बी स्कीम में एक्स अमाउंट को इन्वेस्ट करता है, तो ए स्कीम में कितना करेगा, one three nine double zero minus X करेगा, राइट। अब इन दोनों से जो उसको simple interest रिटर्न हो रहा है दोनों स्कीम से, वो हो रहा है तीन हजार पांच सौ आठ रुपए। तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो एक्स है इसकी वैल्यू क्या होगी, राइट। अब यहां पे समझने की जरूरत है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हमारे पास क्या दे रखा है, फोर्टीन परसेंट एंड इलेवन परसेंट है, और टाइम यहां पे हमारे पास क्या दे रखा है भैया, टू दे रखा है। तो हम जानते हैं नॉर्मली हमारे पास जो Simple Interest का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, सुन P into R into T.
अपॉन यहाँ पे क्या होता है भैया, हंड्रेड होता है, राइट। ये हमारे पास होता है और इन दोनों से जो Simple Interest मिल रहा है वो भैया हमारे को इतना मिल रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं इससे हमारे पास यहाँ पे कितना मिलेगा। तो सुन, ये हमारे पास टोटल जो अमाउंट है जो इन्वेस्ट किया गया, मतलब पी की वैल्यू ये हमारे पास ये है, इंटू आर, आर हमारे पास फोर्टीन परसेंट है, इंटू यहाँ पे टी हमारे पास टू है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड हो जाएगा। प्लस अब इसकी बात करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास ये एक्स इन्वेस्ट किया गया है, eleven percent of rate of interest है, upon two into two upon hundred is equal to यहाँ पे हमारे पास आएगा three zero three five zero eight. अब इसको हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास one three nine double zero into यहाँ पे जब इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ट्वेंटी एट हो जाएगा, माइनस ये आएगा ट्वेंटी एट एक्स प्लस ये आएगा हमारे पास ट्वेंटी टू एक्स और इसमें हंड्रेड हंड्रेड है उसको मैं उधर ले गया तो one five zero eight double zero हो जाएगा। नाउ इसको जब माइनस करेंगे यहाँ पे तो सुनिए आएगा माइनस का सिक्स एक्स और मैं इसको उधर लेके जाता हूँ, या एक काम करिए तो सुन यहाँ से इसकी जो वैल्यू आएगी वो माइनस सिक्स एक्स है, उसको मैं उधर लेके जाता हूँ तो ये आएगा सिक्स एक्स और सुन इस अमाउंट को मैं इधर लेके जाता हूँ तो सुनिए आएगा three one three nine double zero into twenty eight minus three five zero eight double zero आ जाएगा। सुन जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यार ये हमारे पास आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड है ना। तो x की वैल्यू हमारे पास आएगी फोर्टी फाइव थाउजेंड डिवाइडेड बाई यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सुन यहाँ पे हमारे पास जो x की वैल्यू आएगी वो हमारे पास आ जाएगी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सुन हमारे पास यहाँ पे जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, डी आएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। सो सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या बोला जा रहा है कि Leela inspired to buy a car worth of ten lakh after a five year, मतलब दस लाख की कार खरीदना है पर पांच साल के बाद खरीदना है, तो उसको पांच साल बाद दस लाख रुपए चाहिए। पांच साल बाद उसको दस लाख रुपए चाहिए, तो उसके लिए वो सोच रही है कि what is the minimum amount in rupees that he should deposit now in the bank which offer ten percent annual rate of interest if the interest was compounded annually. मतलब वो कितना अमाउंट बैंक में डिपॉजिट करे टेन परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए फाइव ईयर के लिए कि उसको ये दस लाख क्या हो जाए भैया, रिटर्न मिल जाए। और जो इंटरेस्ट रेट है वो हमारे पास यहाँ पे क्या है, कंपाउंडेड है। तो सुन हम जानते हैं यहाँ पे कि हमारे पास जो फार्मूला होता है अमाउंट का वो क्या होता है। सुन यहाँ पे compound interest रेट की बात करी जाए तो P one plus R by hundred power यहाँ पे क्या होता है भैया, टी होता है। और ये टोटल उसको अमाउंट कितना चाहिए भैया, चाहिए दस लाख रुपए, है ना, दस लाख रुपए उसको चाहिए, है ना। तो हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट निकालना है कि पी हमारे पास उसके पास कितना अमाउंट उसको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो पी तो हमें पता नहीं है, वन प्लस आर यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास दे रखा है टेन अपॉन हंड्रेड पावर फाइव दे रखा है इज इक्वल टू यहाँ पे, क्योंकि टाइम हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा है भैया, फाइव ईयर दे रखा है। क्लियर है। अब इसमें क्या करते हैं, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो पी एंड ये आएगा हमारे पास one one zero upon hundred power five. इसमें मैं इसको लिख सकता हूँ ten to the power six, right. इसमें यहाँ पे क्या करते हैं, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो पी ये आएगा eleven power five upon ten to the power यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया फाइव हो जाएगा, is equal to ten to the power six. इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो सुनिए आएगा ten to the power six into ten to the power five upon eleven power यहाँ पे क्या आएगा फाइव हो जाएगा। तो सुनिए आएगा ten to the power eleven upon eleven power five is the correct answer. So B option हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया करेक्ट आएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चंस को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। सुनिए यार, ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए और आपको इसको सॉल्व करने में कितने सेकंड्स लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप के और भी वीडियोस अगर आप देखना चाह रहे हैं तो यार पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहां जाके मिल जाएगी। अगर आप CSIR NET या GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सॉल्यूशन चाहिए तो यार वो प्लेलिस्ट आपको यहां जाके मिल जाएगी। यहां जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.